नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 16 दिसंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है। शुभकृत नाम संवत्सर है। सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है। हेमंत ऋतु है। मार्गशीर्ष महीना है। शुक्ल पक्ष की आठवीं तिथि है। नक्षत्र पूर्वा है। योग प्रीति है। दिन का जो करण है वो बाल है और जो रात का करण है वह कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट से लेकर नौ बजकर इकतालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर बारह बजकर छियालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर ग्यारह बजकर दो मिनट से लेकर बारह बजकर बाईस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर तीन मिनट से लेकर चार बजकर तेईस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा सिंह राशि में भ्रमण करेगा। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा कन्या राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून और गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार रवि के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है आपके जो रिलेशनशिप में है व्यक्ति उनके साथ। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम आ सकते हैं। जो मूड होगा वो थोड़ा सा डाउन आपका रहेगा, तो थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे, लेकिन वो आराम आपको मिलना कठिन हो जाएगा।
घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें भी जो बातें हैं वो जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं होगी, तो आज का जो दिन है थोड़ा सा आपको शांत रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा आपको घूमना फिरना ज़्यादा होगा, ट्रैवलिंग थोड़ी ज़्यादा होगी और उसी प्रकार जो भी महत्वपूर्ण काम है वो भी करने में कठिनाइयाँ हो सकती है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं लेना, किसी को कोई कमिटमेंट प्रोमिसेस वाली बातें आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप थोड़ा आराम करना पसंद करोगे, लेकिन वो आराम मिलना थोड़ा कठिन हो जाएगा। मन में कई प्रकार के विचार या स्ट्रेस या टेंशन आज के दिन आप फील कर सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन या फिर डिसीजन, खर्चे हो या इन्वेस्टमेंट के बारे में आज के दिन नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो चूकने की संभावना ज़्यादा बन रही है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आप थोड़ा एक्टिव हो जाओगे, लेकिन महत्वपूर्ण डिसीजन नहीं लेना, क्योंकि आप आपके जो काम होंगे वो बनते हुए नज़र नहीं आएंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। पहले तो सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनमें और आप में छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, स्ट्रेस थोड़ा बढ़ सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग थोड़ी हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें आपके जो भी पैसे के मामलात में जो ट्रांजैक्शन रहेंगे उसके ऊपर बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के चतुर्थ कन्या राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के, रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। थोड़ा स्ट्रेसफुल डे आज आपका हो सकता है। महत्वपूर्ण काम है उसमें थोड़े अड़चन आ सकती है, जिसकी वजह से स्ट्रेस थोड़ा थोड़ा बढ़ सकता है। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर के जो लोग हैं, खास करके जो पुरुष वर्ग है, उनसे भी छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन बिल्कुल भी नहीं करना। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड भी कुछ अलग ही प्रकार की खबर आज आपको मिल सकती है। दोपहर के बाद का जो समय उसमें स्ट्रेस लेवल और थोड़ा बढ़ सकता है, जिसका जिसका सीधा सीधा असर आपके स्वास्थ्य पर भी हो सकता है। तो ध्यान रखिए, छोटी मोटी बातों को लेकर स्ट्रेस टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय जो कि आपके फ्यूचर से रिलेटेड है आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें जो आपके मित्र परिवार होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरारें हो सकती है। खुद पर थोड़ा संयम रखना आवश्यक होगा। आज आपकी जो मानसिकता है वो स्थिर नहीं रहेगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार के छोटे हो या बड़े महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार दोपहर का दोपहर के बाद का जो समय है उसमें भी आपका जो मूड है वो ठीक नहीं रहेगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। साथ स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन यदि आपको है तो उसके कुछ लक्षण आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आउट ऑफ the way जाके भी कोई भी किसी भी प्रकार का काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें भी आपका जो मूड है वो ठीक नहीं रहेगा। जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से काम न होने के कारण चिड़चिड़ा चिड़चिड़ाहटपन आप में देखा जाएगा। खुद तो खुद पर थोड़ा संयम रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं और वे थोड़े बढ़ भी सकती हैं। दोपहर के बाद का जो समय है उसमें भी इसी प्रकार की जो मानसिकता है वो देखी जाएगी। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, आपके स्वास्थ्य के ऊपर भी इसका बुरा असर हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। दोपहर दो बजकर चार मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव, आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे थोड़ा बचकर रहना होगा। उसी प्रकार आज के दिन सेहत के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन दिखाई दे सकते हैं। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो बातें हैं वो नॉर्मल नहीं रहेगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था दिनांक 16 दिसंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना ये जो चैनल है brahmandsiddhi astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।